So welcome to my channel Anam logic. दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर करूंगा। यहाँ पे देखिए, अगर आपको ये कन्फ्यूज़न होती है कि दोस्तों यहाँ पे देखिए कोच सीट नंबर जो दिया हुआ होता है और उसके नीचे डी फाइव एल लिखा हुआ होता है और उसके बाद पचास लिखा होता है। दोस्तों डी फाइव तो आप समझ ही गए जाते हो कि भाई हमारा जो नंबर है, मतलब जो हमारा जो कोच नंबर है वो डी फाइव है, ठीक है। लेकिन उसके बाजू में यहाँ पर एल लिखा हुआ होता है और यू लिखा हुआ होता है, तो इसका मतलब क्या होता है? तो दोस्तों वो कन्फ्यूज़न इस वीडियो में मैं पूरी तरीके से दूर कर दूंगा। तो उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी दबाना पड़ेगा। और दोस्तों अगर मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो Instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे देखिए आपकी जो कन्फ्यूज़न है कि ये L और यहाँ पे जो होता है U, ये जो ये दो चीज़ का कन्फ्यूज़न आपको क्रिएट होता है कि L और U का मतलब क्या होता है। यहाँ पे डी फाइव तो आप समझ जाते हो कि वो आपका कोच का नंबर होता है और यहाँ पे फिफ्टी मतलब कि आपकी सीट का नंबर है, लेकिन L और U का मतलब आप समझ नहीं पाते हो। तो दोस्तों सिंपल सा मैं आप ये आप, आपको बता दूं, जैसे कि आपकी train है, कोई भी train हो, यहाँ पे देखिए अगर आपकी train है, train में अगर डबल डेकर है, ठीक है, यानी कि ऊपर भी है और नीचे भी है, ठीक है, तो इसमें आप कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी train डबल डेकर है तो आपको अगर यहाँ पे L लिखा हुआ है इसका मतलब लोअर होता है, तो यानी कि अगर आपका L लिखा हुआ है यानी कि आपकी जो पचास नंबर की सीट है वो नीचे की तरफ है, यानी कि लोअर में आपको जाना है, ठीक है। अगर यहाँ पे U लिखा हुआ होता है तो दोस्तों इसका मतलब ये होता है कि अगर आपकी डबल डेकर की train है, ठीक है, तो आपको क्या करना है कि ये पचास नंबर की सीट है वो आपकी ऊपर की तरफ है, यानी कि अपर है, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि अभी आप समझ गए होंगे कि L और U का मतलब क्या होता है। L का मतलब होता है लोअर, यानी कि नीचे की तरफ आपको जाना है, ठीक है। डबल डेकर अगर train होती है तो आपको नीचे की तरफ जाना है, और अगर आपका U होता है यानी अपर होता है, यानी इसका मतलब ये होता है कि आपको जो डबल डेकर की train होती है उसमें आपको ऊपर की तरफ जाना है, यानी कि डी फाइव डबल डेकर है। डी फाइव में आपको कोच में अगर आप चढ़ जाते हो और आपको दो सीढ़ी दिखती है, आपको एक ऊपर की तरफ जाती है और एक नीचे की तरफ जाती है, तो सिंपल से अगर यू लिखा होगा तो आपको ऊपर की तरफ जाना और पचास नंबर की सीट आपकी है। और उसके बाद D D D five L लिखा हुआ है, मतलब L का मतलब लोअर होता है, तो सिंपल से आपको क्या करना है, नीचे की तरफ जाना है और नीचे की तरफ पचास नंबर की सीट आपकी होती है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि अभी अभी आप समझ गए होंगे। तो वैसे तो आप समझदार हो, अगर समझदार हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि आपका भाई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते रहता है। और मुझे फॉलो करना चाहते हो तो Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।